आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
में टेंथ क्लास के मैथ सब्जेक्ट की chapter number three pair of linear equations in two variables की एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री के पहले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसके हमारे पास सिक्स पार्ट हैं, पहले हम थ्री पार्ट सॉल्व कर रहे हैं। क्या कहता है, solve the following pair of linear equations by the substitution method. अभी तक हम पिछली एक्सरसाइज में हमने ग्राफिकल मेथड से सोल्व किया था, यहाँ पे हम न्यू मेथड है हमारा सब्सटीट्यूशन मेथड। यहाँ पे समझाऊंगा मैं आपको कि एक वैल्यू x या y की वैल्यू एक इक्वेशन में से निकाल के दूसरे में सब्सटीट्यूट करनी है। बड़ा ही सिंपल है। देखिए, अगर हम इसको इक्वेशन नंबर वन मान लें और इसको इक्वेशन नंबर टू मान लें, तो मैं यहाँ से मान लीजिए from two from two x की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, इसको हम इधर लेके जाएं, y x की वैल्यू क्या बन जाएगी, फोर प्लस का y, x is equal to four plus y हो गया। From second equation substituting value of x in one, substitute करना है हमने क्या, x की वैल्यू किसके अंदर, वन के अंदर, क्योंकि टू से तुमने निकाली है, वन में पुट कर दीजिए। बड़ा ही सिंपल, क्या बन गया, x की जगह हमने क्या रखेंगे, four plus y, four x की जगह four plus y and plus का y हमारे पास एज it is है। x की जगह मैंने फोर प्लस वाई रखा है और एक y हमारे पास ऑलरेडी था, and that is equal to how much, fourteen की, y plus y that is two y, ये फोर इधर जाके माइनस हो गया, कितना रह गया, फोर्टीन माइनस फोर टेन हो गया, and y is equal to divide करेंगे तो हमारे पास कितना हो गया, फाइव हो गया, y की वैल्यू फाइव आ गई। सो, अब हमें पता है कि as as x is equal to four plus y means x की वैल्यू क्या बन जाएगी, फोर प्लस वाई की जगह हमने फाइव पुट किया तो हमारा कितना हो गया, नाइन। तो मेरा सॉल्यूशन क्या आया, x is equal to nine and y is equal to five. This is our substitution method. Simple, एक किसी भी इक्वेशन में से x या y की वैल्यू निकाल के दूसरे में सब्सटीट्यूट कर दें, वही हमारा सब्सटीट्यूशन मेथड है। यहाँ पे देखिए, अब हमारे पास सेकंड, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं और इसको हम क्या मान लेते हैं, सेकंड इक्वेशन मान लेते हैं। From first equation, from equation one हमारे पास s की वैल्यू क्या बन जाएगी, अगर मैं t को इधर लेके जाता हूं तो थ्री प्लस का t हो जाएगा। From equation one s is equal to three plus t, putting in two, Putting value of s in equation number two, two के अंदर हमने पुट कर देना है। तो क्या करेंगे, s की जगह हमने क्या पुट किया, थ्री प्लस का थ्री प्लस का t upon हमारे पास क्या है, थ्री प्लस का t upon two that is equal to क्या हो गया, सिक्स हो गया। अब हमें क्या लेना है, इनका एल सी एम लेना है। थ्री और टू का एल सी एम कितना हो गया, सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, टू टू थ्री सिक्स और प्लस का टू टी। यहाँ पे बच्चे बहुत बार गड़बड़ करते हैं, ध्यान से किया करें इन चीज़ों को। एल सी एम ले लिया हमने सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, टू जो भी आ जाता है उसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, फिर सिक्स को टू थ्री जा, यहाँ पे three t that is six. ये सिक्स इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स होगा, टू प्लस थ्री टी, यहाँ पे तो बन गया हमारा सिक्स प्लस का फाइव टी, और सिक्स इधर जाके मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स सिक्स जा कितना हो गया, थर्टी सिक्स। ये सिक्स अब इधर जाके माइनस हो गया, that means five t is equal to thirty six minus six, how much, thirty. अब फाइव इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, टी की वैल्यू हमारे पास कितना हो जाएगा, थर्टी बाई फाइव, थर्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे क्या हो गया, सिक्स हो गया। अब इसमें as s is equal to three plus का टी है तो क्या बनेगा हमारा, थ्री प्लस टी की जगह सिक्स, तो एस की वैल्यू क्या होगी, nine. Our solution is s is equal to nine and t is equal to six. ये value nine minus six is equal to three, verify भी हो रहा है हमारे पास। थर्ड में हमने क्या करना है, यहाँ से इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए और ये इक्वेशन नंबर हमारे पास क्या होगी, टू हो गई। फ्रॉम इक्वेशन वन हमारे पास क्या बनेगा, अगर मैं अकेली y लेना चाहता हूं तो इसको इधर ले आए, means three x is equal to three plus का y हो गया, three x is equal to ये इधर जाके, अब थ्री को इधर लेके आऊँ मैं, so three x minus three that is equal to y हो गया, थ्री को इधर लेके आए, ठीक है। अब putting value of y, putting value of y in कौन सी इक्वेशन में, सेकेंड इक्वेशन में पुट कर दीजिए। Nine x minus three, y की जगह अब आपने क्या पुट करना है, three x minus three and that is equal to किसके है, नाइन के। Nine x minus three three जा नाइन एक्स माइनस का three three nine that is nine. Nine x में से नाइन एक्स कैंसिल हो गया, that is nine is equal to nine. अब वैल्यू किसकी निकाल रहे हैं हम यहाँ पे, वैल्यू हम किसकी निकाल रहे हैं, एक्स और वाई तो हमारे पास रहा ही नहीं। एक बार हम रिवाइंड करते हैं, जब हमने कहा था कि a one upon a two A one upon A two three upon nine, three upon nine means हमारे पास क्या है one upon three. B one upon B two, B one upon B two means minus one upon minus का थ्री कैंसिल होके ये भी हमारे पास कितना हो गया one by three. And C one upon C two means three by nine that is one by three. अगर हमारे पास A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two सारे ही इक्वल होते हैं तो हमारे पास क्या होते थे, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस। तो यहाँ पे जब इस तरह की कोई कंडीशन आ जाती है तो यहाँ हमारे पास क्या होंगे, इनफाइनाइट, क्योंकि तीनों हमारे पास इक्वल हो गए तो हम यहाँ पे लिखेंगे इनफाइनाइट इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस। ठीक है, जब हमारे पास इस तरह की कंडीशन आ जाती है तो हमने सिंपल क्या लिखना है, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस। तो ये थे हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन के first, second and third part. अब हम fourth, fifth and sixth part करते हैं।